हेलो दोस्तों, आज हम samajik vigyan class 10th Ka Objective Question इस वीडियो में बताने वाले हैं। जो भी प्रश्न आपको हम बताने वाले हैं उन सभी प्रश्नों को आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखकर याद कर लेना, क्योंकि ये सभी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को मिस मत करना, वीडियो को पूरा देखना और एक एक प्रश्न को हमेशा के लिए याद कर लेना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। दोस्तों यहाँ पर पहला क्वेश्चन कहता है कि पंजाब में भूमि निम्नीकरण का निम्नलिखित में से मुख्य कारण क्या है। तो दोस्तों ऐसे में कितने लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए पर टिक लगा देते हैं गहन खेती, और कितने लोग ऑप्शन नंबर बी पर टिक लगा देते हैं वनोन्मूलन। लेकिन दोस्तों ना ही इसका आंसर ए होगा और ना ही इसका आंसर बी होगा, इसका सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इस क्वेश्चन पर कितने छात्र कंफ्यूजन हो जाते हैं कि इसका असल में आंसर क्या होना चाहिए, तो सभी छात्र का कंफ्यूजन यहाँ पर दूर हो जाएगी। इसका आंसर अधिक सिंचाई ऑप्शन नंबर सी होगा, आप लोग याद रखना। यह क्वेश्चन 20 में पूछा है, 2020 में Bihar Board में पूछा है और 2012 में पूछा है, 14 में पूछा है, मतलब कि बहुत ज़्यादा बार ये क्वेश्चन आपसे पूछ चुका है, ठीक है। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है, किस खनिज को उद्योग की जननी माना गया है? किस खनिज को उद्योगों की जननी माना गया है? ऑप्शन नंबर ए में है सोना, बी में है तांबा और सी में है लोहा और ऑप्शन नंबर डी में है मैग्नीज। तो इसका हम सही जवाब देंगे लोहा को। लोहा को खनिज की जननी मानी जाती है, ठीक है, आप लोग याद रखना। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है तीन नंबर। तीन नंबर दोस्तों प्रश्न आता है, मेढक में प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन कौन है? मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन कौन है? यह क्वेश्चन आपके Bihar Board क्लास 10th के बोर्ड एग्जाम में 2018 में पूछा गया था, ठीक है। क्लास 10th Bihar Board exam 2018 में यह क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका हम सही जवाब क्या देंगे? हम लोग इसका सही जवाब एड्रीन देंगे। ऑप्शन नंबर क्या देंगे? सी को, एंड्रीन, ऑप्शन नंबर सी को देंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों कहता है कि मरुस्थलीय मृदा का विस्तार निम्नलिखित में से कहाँ है? मरुस्थलीय मृदा का विस्तार निम्नलिखित में से कहाँ है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक, महाराष्ट्र। तो इन चारों में से आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान में मरुस्थलीय मृदा का ज़्यादातर विस्तार है, ठीक है, आप लोग याद रखना, ठीक है। सभी प्रश्नों को याद करते जाना, ठीक है। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कहता है सोनापी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? सोनापी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? तो हम लोग इसका सही जवाब क्या देना चाहेंगे? जो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए तो ऑप्शन नंबर सी में क्या दिया है? बिहार के मैदानी क्षेत्र में। ऑप्शन नंबर सी में दिया है बिहार के मैदानी क्षेत्र में। और अब यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में दिया है हरियाणा, ऑप्शन नंबर बी में दिया है पंजाब और यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी में है उत्तराखंड। तो दोस्तों याद रखना सोनापी कृषि उत्तराखंड में प्रचलित है, उत्तराखंड ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर ना ही सी होगा, ए होगा, बी होगा, बल्कि इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा उत्तराखंड, ठीक है, आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है कोयला किस प्रकार का संसाधन है? तो दोस्तों आप लोग हमेशा याद रखना को, कोयला एक अनवीकरणीय संसाधन है, कोयला एक अनवीकरणीय संसाधन है, इसका आंसर ए ही नंबर हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग अगला क्वेश्चन में चलते हैं।
अगला दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन कहता है कि भारत में 2001 ईस्वी में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था? भारत में 2001 के 2001 ईस्वी में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था? तो इसका आंसर हम देना चाहेंगे नाइन्टी नाइनटीन दशमलव ट्वेंटी सेवन यानी कि उन्नीस दशमलव सत्ताईस परसेंट, ठीक है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित निहित होती है? प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित होती है? यह क्वेश्चन यह क्वेश्चन 2020 और 2018 में पूछा गया था और ये पक्का दोस्तों क्वेश्चन 2022 में पूछेगा, आप इसे याद रखना। हमारे मतलब कि प्राणियों के शरीर में यानी कि मनुष्य के शरीर में पैंसठ परसेंट मतलब पानी यानी कि वाटर की मात्रा रहती है, ठीक है, याद रखना आप लोग। पैंसठ परसेंट ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन नाइन नंबर, ठीक है। अगला दोस्तों क्वेश्चन नंबर हम देखेंगे और क्वेश्चन कहता है कि बृहत क्षेत्र में जल की जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को कहते हैं। तो बृहत क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण ही पृथ्वी को क्या कहते हैं? तो नीला ग्रह कहते हैं। क्यों पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं? क्योंकि चार भाग में तीन भाग जो है वो वाटर से घिरा है और एक भाग जो है हम लोग पर उसमें है, ठीक है। तो इसी कारण पृथ्वी को हम लोग नीला ग्रह कहते हैं क्योंकि पानी थोड़ा नीला टाइप के होते भी है, ठीक है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है कि काली मृदा का दूसरा नाम क्या है? काली मृदा का दूसरा नाम क्या है? यह क्वेश्चन कई बार पूछा गया है लेकिन यहाँ पर शो नहीं किया गया है, तो याद रखना काली मृदा का दूसरा नाम रेगुर मृदा होता है, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया है, रेगुर मृदा। काली मृदा का दूसरा नाम रेगुर मृदा होता है, आप लोग याद रखना, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर देखने वाले हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन का था कि एफ ए ओ की वानिकी रिपोर्ट के अनुसार 1948 ईस्वी में विश्व में कितने कितने हेक्टेयर भूमि का वन का विस्तार था? तो हम इसका आंसर देना चाहेंगे दोस्तों, इसका सही आंसर हम लोग क्या देना चाहेंगे? तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह का में ऑप्शन नंबर ए में दिया है छः हेक्टेयर, और यहाँ पर दोस्तों देखिए तो बी नंबर में दिया चार हेक्टेयर, सी नंबर में आठ हेक्टेयर और डी नंबर में क्या दिया है तो पाँच हेक्टेयर। तो इसका आंसर चार अरब हेक्टेयर होना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए चार अरब हेक्टेयर, ठीक है, याद रखना। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन कहता है संसार संविधान की धारा 21 का संबंध है, जो संविधान की धारा 21 है वो किससे संबंधित है? यह क्वेश्चन 18 में पूछा गया था और यह भी क्वेश्चन 18 में पूछा गया था, ठीक है, Bihar Board 18 में पूछा गया था, ठीक है। तो हम इसका आंसर देना चाहेंगे ऑप्शन नंबर ए को, ठीक है, वो आती वन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण, ठीक है, जो धारा 21 है इससे इसी से संबंधित है, याद रखना ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है।
अब दोस्तों हम लोग अगला क्वेश्चन तेरह नंबर देखने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर तेरह नंबर क्वेश्चन का आता है, बिहार में अति जल दोहन से किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? ऑप्शन नंबर ए में है फ्लोराइड, क्लोराइड, आर्सेनिक और लौह। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही होना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए फ्लोराइड। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इसका आंसर दिया है ऑप्शन नंबर सी दिया आर्सेनिक। तो इस क्वेश्चन में हमें डाउट लगता है कि इसका आंसर एक्चुअली में फ्लोराइड होना चाहिए या फिर इसका आंसर आर्सेनिक होना चाहिए। ऐसे में दोस्तों इसका आंसर फ्लोराइड दिया है, लेकिन यहाँ पर जो यहाँ पर नेट में अगर आप लोग सर्च मारोगे तो देखना यहाँ पर फ्लोराइड देता है या फिर आर्सेनिक देता है। हमें तो लगता है कि इसका आंसर फ्लोराइड ही होना चाहिए, ठीक है। तो फिर भी देख लेते हैं इसका आंसर फ्लोराइड होगा कि आर्सेनिक होगा। अगर आपके पास मतलब कि इसका आंसर है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिए कि इसका आंसर क्या होना चाहिए, ठीक है। तो एक्चुअल में इसका आंसर हम ए पर टिके लगाएंगे क्योंकि अस्सी परसेंट इसका आंसर यही होना चाहिए, ठीक है। तो आप कमेंट करके बता दीजिए कि फ्लोराइड होगा या फिर आर्सेनिक होगा। अब दोस्तों हम अगला क्वेश्चन चौदह नंबर देखते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन कहता है कि बिहार के कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है? बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है? 2016 और 2018 में यह क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो हम इसका जवाब देंगे ऑप्शन नंबर डी को सात परसेंट, सिर्फ सात परसेंट है बिहार में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। ये तो सभी छात्रों को पता होगा कि भारत का राष्ट्रीय राष्ट्रीय पक्षी मोर यानी कि मयूर होता है, ऑप्शन नंबर जो सी में दिया था। ऑप्शन।